Hello friends, welcome back to my channel Basic Linguistics. आज मैं एक नया टॉपिक लेके आ रही हूँ जिसको हम कहते हैं SYNTAX. SYNTAX एक अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, एक पूरा पूरा का पूरा सब्जेक्ट होता है अगर आप आप लिंग्विस्टिक्स में पढ़ें तो। तो एक कहा जाए तो एक ब्रांच की तरह हम इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं कि ये लिंग्विस्टिक्स का ही एक ब्रांच है जिसके अकॉर्डिंग अब हमने स्टार्टिंग में ही इसके ब्रांचेस के बारे में बात कर चुके हैं, जिनमें हमने स्टार्ट किया था कि फोनेटिक्स से शुरू होता है कोई भी, है ना। साउंड हो गया, एक साउंड के बारे में जानकारी मिल गई तो उसके बाद हम वर्ड के बारे में पढ़ना चाहेंगे कि वो साउंड आपस में मिलकर वर्ड्स बनाते हैं, उनके बारे में हमने मॉर्फोलॉजी में पढ़ लिया। अब वर्ड्स अगर हमको मिल गए, वर्ड्स की पहचान अगर हमने कर ली, देन उन वर्ड्स को जोड़कर आगे का क्या, आगे का जो लेवल होता है वो क्या हो सकता है, तो वो क्या होता है, सेंटेंस होते हैं ना। तो अब हम सेंटेंस की स्टडी के बारे में पढ़ेंगे कि सेंटेंस की स्टडी को कैसे करते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कैसे क्या-क्या चीज़ें मिलकर सेंटेंस बनते हैं उसके अकॉर्डिंग। तो अब उसी के बारे में बात करने के लिए हम पढ़ रहे हैं SYNTAX. अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, syntax is the branch of linguistics that deals with the sentence construction. आपको अच्छे से याद रखना है कि जो SYNTAX है वो किससे डील करता है, सेंटेंस कंस्ट्रक्शन से। मतलब सेंटेंस के जो वाक्य का निर्माण होता है, है ना, सेंटेंस कंस्ट्रक्शन से। लाइक क्या क्या चीज़ उसमें हो सकती हैं, how words grouping together to make phrase और सेंटेंसेस, कि कैसे वर्ड्स आपस में मिलकर ग्रुप ग्रुपिंग करके एक साथ फ्रेज बनाते हैं या सेंटेंसेस बनाते हैं। फ्रेज सेंटेंस का छोटा पार्ट होता है, है ना, जिसमें पूरी तरह से आपको अगर पूरी एक वाक्य के रूप में नहीं भी दिया रहेगा, बट कुछ आ, कुछ वर्ड्स उसमें इंक्लूड रहेगा, वो फ्रेज हो गया। और अब एक एक पूरे एक स्ट्रक्चर में अगर आप देखो तो एक सेंटेंस बनता है फिर फ्रेज के बाद, तो फ्रेज बनाते हैं, सेंटेंस बनाते हैं। तो जो सेंटेंस का कंस्ट्रक्शन रहता है कि वो कैसे बनता है, वो हम SYNTAX के अंतर्गत पढ़ते हैं। द टर्म SYNTAX, जो टर्म है SYNTAX का, वो कहाँ से आया है, ग्रीक से। इसका मीनिंग होता है अरेंज टुगेदर, ठीक है, अरेंज टुगेदर, साथ में अरेंज करना, इसको कहते हैं syntax. It refers to the rules that governs the ways in which words combine to form phrases, clauses and sentences. तो ये क्या रिफ़र कर रहा है, एक रूल को रिफ़र करता है, एक रूल के बारे में बताता है या उस तरीके के बारे में बताता है जिस तरीके के के बाद हमें ये समझ में आ जाता है कि हम वर्ड्स को कंबाइन करके कैसे फ्रेज के फॉर्म में, क्लॉज के फॉर्म में या सेंटेंस के फॉर्म में बना सकते हैं। उस रूल को या उस वे को हम SYNTAX के अंतर्गत पढ़ते हैं।
SYNTAX is the order और arrangement of words and phrases to form proper sentence. आपको अच्छे से याद रखना है SYNTAX क्या क्या है, ये एक ऑर्डर है, ठीक है। SYNTAX क्या है, एक ऑर्डर है या अरेंजमेंट है वर्ड्स का, जिस अरेंजमेंट के थ्रू आप एक फ्रेज बना सकते हैं या उससे प्रॉपर सेंटेंस को क्रिएट कर सकते हैं, वो SYNTAX कहलाता है। The most basic SYNTAX follow subject plus verb plus direct object formula. तो जब भी हम अगर बात करते हैं किसी भी सेंटेंस की, तो हमारे माइंड में अगर स्ट्रक्चर की बात आती है तो सबसे पहले यही आता है कि कोई भी अगर हम सेंटेंस बना रहे हैं तो सबसे पहले उसमें सब्जेक्ट आएगा, then verb आएगा, और फिर कोई भी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अगर आपके पास है तो आप उसको इंक्लूड कर लें। तो ये एक बेसिक सा फार्मूला है जिस जिस जिसमें हम आ, ये जान सकते हैं कि हम ऐसे सेंटेंस को बनाया जा सकता है, है ना। तो इसके अलग अलग तरीके भी होते हैं। तो अब ये पूरा आ, किसके बारे में था, सेंटेंस के बारे में था, है ना। तो अब हम आखिर जानना चाहेंगे कि सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं, तो अब उस पर हम बात करते हैं। Okay, so so here you can see that okay, types of sentences. There are four types of English sentence classified by their purpose. Purpose के बेस पे क्लासिफाइड किया गया है, है ना। फर्स्ट है इसमें Declarative सेंटेंस, जिसको हम कहते हैं स्टेटमेंट्स। सेकेंड है Interrogative सेंटेंस, जिसको हम कहते हैं क्वेश्चन। थर्ड है Imperative सेंटेंस और फोर्थ है Exclamatory सेंटेंस, इसी को कहते हैं एक्सक्लेमेशन। हाँ, ओके, तो आ, पहला इसमें टॉपिक था Declarative सेंटेंस। तो Declarative सेंटेंस के बारे में बात करेंगे कि ये होता क्या है। Declarative sentences make a statement, they tell us something, they give us information and they normally end with the full stop और period. Okay, so declarative sentence एक स्टेटमेंट को दर्शाता है। कोई भी स्टेटमेंट अगर हमें कह रहे हैं, नॉर्मली जो भी जो भी एक सेंटेंस के फॉर्म में कहते हैं हम उसे एक स्टेटमेंट के फॉर्म में कहते हैं। अगर कोई भी कुछ भी कहना चाहता है वो एक स्टेटमेंट के फॉर्म पे ही होगा। सो, जो Declarative sentences होता है वो आ, कुछ आ, बताता है या कोई स्टेटमेंट को दर्शाता है या फिर कोई इंफॉर्मेशन देता है, और इसको नॉर्मली हम इसको एंड करते हैं। अगर कोई भी Declarative सेंटेंस अगर हम दे रहे हैं स्टेटमेंट के फॉर्म पे तो उसको एंड करेंगे फुल स्टॉप से। The usual word order for the declarative sentence is subject plus verb. तो कोई भी अगर Declarative सेंटेंस है तो उसमें ऑब्जेक्ट हो ना हो, बट उसका जो नॉर्मल ऑर्डर होता है वो सब्जेक्ट प्लस वर्ब के फॉर्म में हम उसको दर्शा सकते हैं। Declarative sentences can be positive और निगेटिव, क्योंकि कोई भी स्टेटमेंट है उसको हम निगेशन के फॉर्म में भी कह सकते हैं और पॉजिटिव फॉर्म में भी कह सकते हैं। तो उसके एग्जाम्पल्स कुछ यहाँ पे दिए हुए हैं। Um, Okay, so positive sentences like first first is I like coffee. So ये एक स्टेटमेंट के फॉर्म में हमने कह दिया और लास्ट में हमें याद रखना अगर कोई भी Declarative सेंटेंस है तो लास्ट में हमें ये फुल स्टॉप देते हैं। और सेकंड है we played chess last night, ये भी एक स्टेटमेंट है और लास्ट में इसमें भी हमने फुल स्टॉप दिया है, it means ये Declarative सेंटेंस है। और हमने यहाँ पे ये भी कहा है कि ये निगेशन के फॉर्म पे भी हो सकता है, मीन्स निगेटिव सेंटेंसेस भी इससे बन सकती हैं। तो आप इसी स्टेटमेंट को निगेटिव फॉर्म पे कन्वर्ट करके कह सकते हैं, जैसे कि I do not like coffee and we did not play chess last night. So ये पॉजिटिव एंड निगेटिव दोनों फॉर्म में दिया गया है, मीन्स Declarative सेंटेंस एक स्टेटमेंट होगा, positive negative both. Declarative sentences are the most common type of sentence. इसको हम मोस्ट कॉमन टाइप में इसलिए लेते हैं क्योंकि नॉर्मली और मोस्टली ये आ, कोई भी हम अगर बात करते हैं कम्युनिकेशन के बेस पे अगर आप देखें तो ऐसे ही Declarative sentences का प्रयोग होता है, इसलिए इसको मोस्ट कॉमन टाइप के फॉर्म में रखा गया है। अब सेकेंड टाइप है इसका, जिसको हम Interrogative सेंटेंस बोलते हैं, जिसको हम नॉर्मली ये क्वेश्चन फॉर्म या क्वेश्चन मार्क्स इसको डिनोट करते हैं। Interrogative sentences ask a question. So interrogative sentence में क्वेश्चन uh, पूछा जाता है, या कोई भी अगर हम किसी तरह का क्वेश्चन करना है, हमें किसी से कुछ भी पूछना है तो उसको हम क्वेश्चन मार्क से दर्शाते हैं और इन, इन ऐसे सेंटेंसेस को हम Interrogative सेंटेंस के नाम से जानते हैं। They ask us something. इसमें क्या, इसमें जो डिक्लेरेटिव था उसमें हम जो कुछ कहते हैं और इंट्रोगेटिव में कुछ पूछते हैं। सो, इसको कह सकते हैं they ask us something. Usually they want information. उसमें क्या होता है, इंफॉर्मेशन दिया जाता है, बट इसमें आ, कुछ अगर हम पूछ रहे हैं it means usually they want information, वो इंफॉर्मेशन चाहते हैं। And they always end with the question mark. ये हमेशा क्वेश्चन मार्क से एंड होता है। The usual word order for the interrogative sentences. इसमें Interrogative सेंटेंस का वर्ड ऑर्डर आप देख सकते हैं कैसे बनाया जा सकता है। W H word, W H word like what, why, which, whom, whose, ये सब है ना, जो भी डब्ल्यू एच उनके फर्स्ट में आता है आ, आ, तो आ, ये Interrogative सेंटेंस में आएगा। ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी में आप देख सकते हैं do, does, have, has, was, ये सब ऑक्सिलरी में आता है। Is, R, M, है ना, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है। तो ये नॉर्मली एक Interrogative सेंटेंस का वर्ड ऑर्डर है। अब Interrogative sentences can be positive और निगेटिव। फॉर एग्जांपल ये सेम ही है जैसे हमने डिक्लेरेटिव में देखा कि वो पॉजिटिव निगेटिव दोनों में होता है, वैसे ही इंट्रोगेटिव में भी पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होता है। अब आप देखेंगे कि कैसे। तो ये आ, इसमें एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। पॉजिटिव Sentences का एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं डू you like coffee, है ना। तो do do means ये ऑक्सिलरी है यहाँ पे, है ना, ऑक्सिलरी है। आ, और इसमें ये देखो लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी है। It means this is interrogative sentence. And second is why did you go, why इसमें डब्ल्यू एच है ना, फर्स्ट में डब्ल्यू एच भी है और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी है। Then it's it it's means that it's positive sentence with interrogation, interrogative sentence. Okay, so ये पॉजिटिव Sentences थे। अब हम देखेंगे निगेटिव सेंटेंस इसी में से बना बनाया जा सकता है। जैसे डोंट यू लाइक कॉफ़ी, है ना, तो डोंट इसमें नेगेटिव भी है और ये क्वेश्चन मार्क भी है। इट मीन्स ये निगेटिव सेंटेंस है इंट्रोगेटिव का। अब why why didn't you go, so ये भी एक निगेटिव निगेटिव फॉर्म में एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो ये तो समझ में आ ही गया होगा। अब नेक्स्ट अगर टाइप्स की बात करें तो नेक्स्ट टाइप है Imperative sentence, जिसको हम मोस्टली कमांड कहते हैं, है ना। सो ओके, यहाँ पे हम देखेंगे Interrogative sentence के बारे में। Oh, I am so sorry, it's not interrogative, it's imperative. Imperative sentences give a command. क्या करता है ये? कमांड देता है। They tell us to do something. इसमें हमें ये बताता बताया जाता है कि इसमें हम कुछ करने के लिए कहते हैं। And they end with a full stop, full stop और एक्सक्लेमेशन मार्क। ये दोनों इसके एंड में दोनों हो सकते हैं, या तो फुल स्टॉप हो सकता है या एक्सक्लेमेशन मार्क भी हो सकता है। The usual word order for imperative sentence is base verb. Note that there is usually no subject because the subject is understood, it is you. So हमें याद रखना है कोई भी Imperative sentence है इसमें सब्जेक्ट नहीं होता है। सब्जेक्ट ना रह के डायरेक्ट हम अपना स्टेटमेंट कह देते हैं, कमांड कर देते हैं। और सब्जेक्ट इसलिए नहीं होता क्योंकि वो सेंटेंस खुद ही जानता है कि इसका मतलब जो भी उसमें सब्जेक्ट है उसमें उसका मतलब है यू, मतलब तुम। Imperative sentences can be positive और negative. Look at these examples. तो ये इसमें भी पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होते हैं, आप एग्जाम्पल्स में देख सकते हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, लाइक पॉजिटिव Sentences में ये, ये आ जाएगा स्टॉप, तो हम रुकने के लिए बोल रहे हैं। स्टॉप मीन्स यहाँ पे हमने सब्जेक्ट नहीं लिया बिकॉज इट मीन्स दैट अगर हम स्टॉप कह रहे हैं देन सामने वाले को ही मतलब यू, मतलब वो समझ रहा है कि तुम्हें ही हम कह रहे हैं। तो स्टॉप अगर बोलते हैं तो यहाँ पे हमें सब्जेक्ट लिखने की ज़रूरत नहीं होती, यहाँ पे स्टॉप बस बोले और उसका मतलब समझ में आ जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक्सक्लेमेशन मार्क लिया है।
और गिव हर कॉफ़ी, यहाँ पे भी हमने ऐसा कमांड दे दिया है कि गिव हर कॉफ़ी, उसकी कॉफ़ी दो, है ना। तो तुम, इसमें भी तुम कह के कह के कहा जा रहा है, बस इसमें दिखाया नहीं जाता। और यहाँ पे हमने फुल स्टॉप लिया, तो कोई भी इम्पेरेटिव के लिए फुल स्टॉप भी यूज़ होता है और एक्सक्लेमेशन मार्क भी यूज़ होता है। निगेटिव में कैसे कह, कह सकते हैं, इसी को जस्ट बना दो, do not stop, don't give her coffee, like that. Okay, and और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके, जैसे come here, close the door, open the window, like that. Order होता है इसमें, रिक्वेस्ट होता है, कमांड जितने भी होते हैं ये इसी के अंडर में हम पढ़ते हैं। अब आता है Exclamatory sentences. इसमें एक्सक्लेमेशन होता है, जो आश्चर्यजनक जो भी बातें हम बोलते हैं ना, wow it's beautiful, like that. So exclamatory sentences express strong emotion, surprise and exclamation, and they always end with the exclamation mark. हमें याद रखना है कि ओके, सो इसमें क्या होगा, इसमें स्ट्रॉन्ग इमोशन को एक्सप्रेस किया जाता है। जो भी हमारी स्ट्रॉन्ग इमोशन है, चाहे वो सरप्राइज़ हो, शॉक हो, कोई भी एक्सक्लेमेशन हो, खुशी हो, जो भी खुशी को खुशी अगर एक्सप्रेस कर रहे हैं, गुस्सा एक्सप्रेस कर रहे हैं, जो भी एक्सप्रेशन होती है ना, जितने भी इमोशन, जो भी स्ट्रॉन्ग इमोशन को हम एक्सप्रेस करें, सरप्राइज से रिलेटेड हो गया, शॉक से हो गया, एंग्रीनेस, एवरीथिंग, ये सारी चीज़ें आ, आ जाती हैं अपने। एक्साइटमेंट भी इसमें आता है ना। तो ये सारे Exclamatory sentences के अंतर्गत आएँगे and they always end with the exclamation mark, जिसको हम ये एक्सक्लेमेशन मार्क है, इसके थ्रू हम सेंटेंसेस को एंड करते हैं। The usual word order for the exclamatory sentence is what, what, फिर कोई भी एडजेक्टिव आएगा, नाउन आएगा, सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा। हाउ से भी स्टार्ट होता है, हाउ आ गया, फिर एडजेक्टिव आ गया, कोई भी है ना, एडजेक्टिव या एडवर्ब हो गया, सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया। अब इसके एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं, जैसे एग्जाम्पल ही दिया है मैंने, what a beautiful nature. तो व्हाट ये वाला, ये वाला पूरा हो रहा है ना, फर्स्ट वाला, what a beautiful nature. So what से स्टार्ट हुआ, ब्यूटीफुल is adjective है ना, और नेचर ये नाउन हो गया, और मतलब सब्जेक्ट के फॉर्म में वर्ब भी इसके आगे जुड़ सकता है ऐसे, बट ये, ये एक एग्जाम्पल है। फिर एक और एग्जाम्पल है, um, ये है वाओ इट्स टू गुड, ऐसा भी हम बोलते हैं ना, से एक लाइक सरप्राइज हो गया। और what an exciting movie it was, Okay, I am sorry for that. ये यहाँ पे आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना। वाओ एक एक्सक्लेमेशन है, दैट्स वाई यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क लग गया और लास्ट में मैंने फुल स्टॉप लगाया है ना। Okay, what an exciting movie it was, और ओ my god, oh no, how he lied like that. ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं वो Exclamatory sentences के अंतर्गत आते हैं। तो ये थे SYNTAX के बारे में। और SYNTAX में क्योंकि हम सेंटेंस के बारे में पढ़ते हैं तो सेंटेंस के कितने टाइप्स हो सकते हैं इसमें मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और जो भी प्रॉब्लम आती है आप प्लीज़ कमेंट करें ताकि मैं उसके आंसर आपको कर सकूं। और thanks for watching my videos, thank you so much.